हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा दसवीं का एक दशमलव दो प्रश्नावली अध्ययन करेंगे। प्रश्नावली एक दशमलव दो में हम दो क्वेश्चन हल कर चुके हैं, आज हम तीसरा क्वेश्चन हल करेंगे। अगर वीडियो नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए तो तीसरे क्वेश्चन में चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों की एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात करना है। किस विधि द्वारा? अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। तो हम प्रश्न क्रमांक दूसरे में को जब हल किए थे तो उसमें हम दो संख्याओं का एच सी एफ निकालना सीख लिए थे। आज हम तीन संख्याओं का एच सी एफ निकालेंगे। चलिए तो हल करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे पहला नंबर। पहला नंबर क्या है? बारह, पंद्रह और इक्कीस। बारह, पंद्रह और इक्कीस का हम क्या निकालेंगे? एच सी एफ। और एच सी एफ निकालने के बाद क्या निकालेंगे उसका? एल सी एम। तो इसका एच सी एफ और एल सी एम निकालने के लिए इन तीनों का क्या निकालना पड़ेगा हमें? अभाज्य गुणन खंड। तो चलिए पहले पहले बारह का निकालते हैं, फिर पंद्रह का निकालेंगे, फिर इक्कीस का। तो देखिए रफ कार कर लेते हैं इसका। तो जब हम बारह का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो कितना आएगा? बारह सम संख्या दो से विभाजित हो जाएगा, दो छक्का बारह, दो तिहाई छः, और ये फिर किससे विभाजित हो जाएगा? तीन से, तीन एक कम तीन। इसी तरह पंद्रह का भी अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो पंद्रह का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, तीन पचे पंद्रह, पाँच एक कम पाँच। फिर इसके बाद किसका निकालेंगे? इक्कीस का। जब हम इक्कीस का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? तीन से कटेगा, तीन सते इक्कीस और सात एक कम सात। इसके बाद इसको हम क्रम से लिख देते हैं। तो चलिए देखिए, दो बारह का कितना आया था? दो गुणे दो गुणे तीन। तो बारह इक्वल हो जाएगा दो गुणे दो गुणे तीन, और पंद्रह का कितना आया था? तीन गुणे पाँच। तो ये हो जाएगा तीन गुणे पाँच। इक्कीस का कितना आया था? तीन गुणे सात। तो यहाँ पे जब हम एच सी एफ निकालेंगे, एच सी एफ कौन कौन सी संख्या का निकालेंगे? बारह, पंद्रह और किसका निकालेंगे? इक्कीस का। तो इस तरह लिख देंगे, इक्वल में हो जाएगा। जब एच सी एफ निकालेंगे तो हम देखेंगे ये तीनों संख्याओं में ऐसी कौन सी संख्या है जो कि कॉमन हो। कॉमन का मतलब होता है उभयनिष्ठ, कि यानी ऐसी कौन सी अभाज्य संख्या है जो तीनों में उभयनिष्ठ हो। देखिए यहाँ पे दो ए, तीन है, यहाँ भी तीन है और यहाँ भी तीन है, यानी तीन क्या है? उभयनिष्ठ है इन दोनों संख्याओं से। तो इसका एच सी एफ कितना हो जाएगा? तीन। तो एच सी एफ इक्वल कितना हो गया? तीन। इसी तरह इसका एल सी एम निकाल लेंगे तो एल सी एम इक्वल होगा, एल सी एम हम किसका किसका निकालेंगे? बारह, पंद्रह और इक्कीस का। इक्वल में हो जाएगा। देखिए यहाँ पे दो लिखेंगे, गुणे दो, जो हमारा तीन है, तीन उभयनिष्ठ हो चुका है एच सी एफ में, यानी कि एल सी एम में जो एच सी एफ रहता है उसको एक बार लिखते हैं। तो यानी ये तीन तीनों में है तो इसको एक बार लिखेंगे, तो दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच आ जाएगा, फिर सात। इक्वल कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, चार तिहाई बारह, बारह पंचे साठ, और जब साठ में सात का गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार सौ बीस। इस तरह हम इसका एच सी एफ भी निकाल लेंगे। हमको ये ध्यान देना है कि जो हमारा एच सी एफ रहता है तो एच सी एफ कितना आया था, तीन, ये तीनों संख्याओं में, तो इसको एल सी एम में एक बार लिखेंगे, है ना। चलिए दूसरा क्वेश्चन भी हल कर लेते हैं इसी तरह। दूसरा क्वेश्चन है हमारा सत्रह, तेईस और उनतीस, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सत्रह, तेईस और उनतीस। ये देखिए सत्रह का भी अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, तेईस का भी निकालेंगे और फिर किसका निकालेंगे, उनतीस का। इसके इक्वल में रख देते हैं। सत्रह एक अभाज्य संख्या है, सत्रह स्वयं से विभाजित होगा, यानी इसका अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, एक गुणे सत्रह। अब आपको ये आश्चर्य होगा कि इसमें एक क्यों लिखते हैं, अभी तक ऊपर तीन संख्याओं का हम निकाले थे तो एक नहीं लिखे थे, क्योंकि यह एक अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या स्वयं से एक से विभाजित होता है। इसका एच सी एफ निकालने के लिए हम एक यहाँ पे रखेंगे, एक का गुणा करेंगे, क्योंकि जब हम एक का किसी भी संख्या में गुणा करते हैं तो उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो इसका भी एक गुणे तेईस, क्योंकि हमारा जो तेईस है, तेईस भी हमारा क्या है, अभाज्य संख्या, उनतीस भी अभाज्य संख्या है, तो यहाँ हो जाएगा एक गुणे उनतीस। फिर इसका एच सी एफ निकालेंगे तो देखिए एच सी एफ सत्रह, तेईस और उनतीस। जब एच सी एफ निकालेंगे सत्रह, तेईस और उनतीस, तो ये एक जो है तीनों में मिल रहा है, देखिए। और एक हम इसीलिए लिखे थे क्योंकि सत्रह एक कम सत्रह, तेईस एक कम तेईस और उनतीस एक कम उनतीस, एक का गुणा कर दिए। ये अभाज्य संख्या है, इसमें कोई उभयनिष्ठ नहीं था, इसलिए जो हमारा एक है तो सभी संख्याओं में उभयनिष्ठ होता है। तो एच सी एफ इक्वल इसका कितना हो जाएगा, वन। ये कई बार कई बार विकल्प में पूछ चुका है कि अभाज्य संख्याओं का एच सी एफ कितना होता है, तो हमेशा यही लिखेंगे आप कि अभाज्य संख्याओं का एच सी एफ एक होता है। ये विकल्प में भी पूछ चुका है। चलिए इसका एल सी एम निकालेंगे तो एल सी एम हो जाएगा सत्रह, तेईस और उनतीस। एक लिख देंगे, जो उभयनिष्ठ रहता है उसको एक बार, फिर इसके बाद क्या हो जाएगा, सत्रह गुणे तेईस गुणे उनतीस। सत्रह, तेईस, उनतीस और एक का ती, तीनों का क्रम से गुणा करेंगे, सत्रह एक कम सत्रह, सत्रह का फिर तेईस में, फिर उनतीस में, तो हमको गुणनफल कितना प्राप्त होगा, ग्यारह हज़ार तीन सौ उनतालीस ये होगा। तो इस तरह इसका एच सी एफ और एल सी एम निकालना है तो शायद तक बन जाएगा।
इसी तरह सेम क्वेश्चन है तीसरा नंबर, तीसरा नंबर भी देख लीजिए, निकाल लेते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन है हमारा आठ नौ और पच्चीस, ये आठ नौ और पच्चीस। तो यहाँ पे लिखेंगे आठ नौ और पच्चीस। आठ का भाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो आठ का गुणनखंड कितना होगा, क्योंकि ये दो, दो का घन है, दो गुणे दो गुणे दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ का भाज्य गुणनखंड हो जाएगा दो गुणे दो गुणे दो, नौ तीन का वर्ग है तो इसका हो जाएगा तीन गुणे तीन, पच्चीस पाँच का वर्ग है तो ये हो जाएगा पाँच गुणे पाँच ये। लेकिन इसमें देखिए कि कोई संख्या उभयनिष्ठ नहीं है, इसमें कोई भी संख्या उभयनिष्ठ नहीं है, तो सभी में हम एक का गुणा कर देंगे, सभी संख्याओं में एक का गुणा कर देंगे। जो हमारा एक हो गया ये उभयनिष्ठ हो जाएगा। तो यहाँ पे एच सी एफ में क्या लिखेंगे, एच सी एफ आठ नौ और पच्चीस। तो एच सी एफ आठ नौ और पच्चीस का कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, इक्वल एक। क्यों एक हो जाएगा, क्योंकि दो ये तीन और ये पाँच किसी भी संख्याओं में, यानी ये तीनों संख्याओं में उभयनिष्ठ नहीं है, तो एक का गुणा कर दिए और हमारा एक क्या हो जाएगा, फिर उभयनिष्ठ हो जाएगा। इसी तरह इसका एलसीएम निकाल लेते हैं, तो एलसीएम इक्वल हो जाएगा एलसीएम आठ नौ आठ नौ और पच्चीस। इसका एलसीएम कितना हो जाएगा देखिए, तो हमारा जो एक था उभयनिष्ठ हो चुका है, इसको एक बार लिख देते हैं। फिर क्या हो जाएगा, दो गुणे दो गुणे दो, फिर हो जाएगा गुणे तीन गुणे तीन और फिर ये पाँच गुणे पाँच। फिर इसका जब हम गुणा गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा गुणनफल, देखिए जब इनका हम क्रम से गुणा गुणा कर देंगे तो हमको गुणनफल कितना प्राप्त होगा, अठारह सौ। तो यहाँ लिख देंगे अठारह सौ। ये हो गया इसका हल। शायद तक आपसे अब तीन तीन संख्याओं वाला भी एच सी एफ और एल सी एम निकालते बन जाएगा। चलिए अब हम चौथा क्वेश्चन भी हल कर लेते हैं। चौथा क्वेश्चन है हमारा, चौथा क्वेश्चन है एच सी एफ तीन सौ छः कामा छः सौ पचहत्तर इक्वल नौ, यानी कि संख्या तीन सौ छः और छः सौ पचहत्तर का एच सी एफ कितना है, नौ। ये पहले से हमको दे दिया है और एल सी एम इसी का निकालना है तीन सौ छः और छः सौ पचहत्तर का। तीन सौ छः और छः सौ पचहत्तर का हमको क्या ज्ञात करना है, एल सी एम ज्ञात करना है। तो चलिए यहाँ पे लिखेंगे दिया है, दिया है एच सी एफ तीन सौ छः कामा छः सौ पचहत्तर, इसका एच सी एफ कितना दिया हुआ है, नौ, और निकालना क्या है, एल सी एम तीन सौ छः कामा छः सौ पचहत्तर। तो इसको अज्ञात का चिन्ह बना देते हैं ये। इसके पहले हम दूसरे क्वेश्चन में एक फार्मूला लिखे थे फार्मूला क्या था कि इन्हीं दो संख्याओं का गुणनफल एलसीएम और एचसीएफ के गुणनफल के बराबर होता है। तो देखिए एचसीएफ यहाँ पे लिख देंगे, एच सी एफ तीन सौ छः गुणे ओ कामा होगा यहाँ पे छः सौ पचहत्तर गुणे एलसीएम कितना हो जाएगा, एलसीएम तीन सौ छः कामा छः सौ पचहत्तर इक्वल, यानी कि एच सी एफ और एल सी एम का गुणा करेंगे तो इसका गुणनफल कितने ए, किसके बराबर होता है, इन दोनों संख्याओं के बराबर। तो तीन सौ छः गुणे कितना हो जाएगा, छः सौ पचहत्तर। ये एच सी एफ का मान दिया हुआ है, एच सी एफ तीन सौ नौ गुणे कामा छः सौ पचहत्तर, इसका मान दिया हुआ है, तो इसका मान कितना दिया हुआ है, नाइन। तो इसके जगह हम क्या लिख देंगे, नौ। तो ये नौ लिख देंगे गुणे एल सी एम तीन सौ छः कामा छः सौ पचहत्तर इक्वल में क्या हो जाएगा, तीन सौ छः गुणे छः सौ पचहत्तर। तो ये नौ इधर गुणा में है, जब दूसरे पक्ष में ले जाएंगे यानी नाइन का जब हम ये नौ का पक्षांतर करेंगे तो उधर किस में चला जाएगा, भाग में। तो यहाँ एल सी एम तीन सौ छः कामा छः सौ पचहत्तर इक्वल हो जाएगा तीन सौ छः गुणे छः सौ पचहत्तर बटे नौ। ये नौ इधर गुणा में था, इधर आएगा तो किस में हो जाएगा, भाग में। तो नौ का जब हम इसमें भाग देंगे तो नौ का पहाड़ा पढ़ेंगे, तीस से अधिक नौ, नौ दूना अठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, तीस में सत्ताईस घटाएंगे तो कितना आएगा, तीन। तो ये फिर हो जाएगा छत्तीस। तो नौ का गुणा, नौ का पहाड़ा पढ़ेंगे, छत्तीस से अधिक नौ, नौ चौको छत्तीस, ये विभाजित हो गया। तो फिर यहाँ लिखेंगे एल सी एम तीन सौ छः कामा छः सौ पचहत्तर इक्वल चौंतीस गुणे छः सौ पचहत्तर, इसका गुणा कर देंगे तो एल सी एम हो जाएगा तीन सौ छः कामा छः सौ पचहत्तर इक्वल चौंतीस और छः सौ पचहत्तर का जब हम गुणा करेंगे तो हमको गुणनफल प्राप्त होगा बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस, बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस, और यही इसका हल है। शायद तक ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर इस प्रश्नावली में कहीं भी किसी भी प्रश्न पर आपको डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए।